अब किसी भी घर को अगर आपको बनवाना है तो दो चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। पहली चीज जो कि होता है मटेरियल, दूसरी चीज होता है जो कि है लेबर। अब लेबर का जो कॉस्ट होता है वो आपके घर के 30% तक होता है। कुछ जगह पर contractor को स्क्वायर फीट के हिसाब से काम दिया जाता है, तो कुछ आइटम ऐसे होते हैं जहां पर लमसम रेट पे आपको contractor को काम देना होता है, तो कुछ जगह पर डेली वेजेस पे लेबर को काम दिया जाता है। तो आखिर इस साल में क्या रेट चल रहे हैं contractor के, लेबर के और लमसम, इन सभी चीजों के बारे में हम इस वीडियो में जानकारी लेंगे। जब भी हम लेबर contractor को काम देते हैं तो हम उसे मटेरियल प्रोवाइड करके देते हैं, उसके बदले में आपका लेबर contractor जो है लेबर लगा के आपके घर का काम जो है उसे कंप्लीट करके देता है। अब यहाँ पर मटेरियल देने की जिम्मेदारी आपकी होती है, पर कुछ मटेरियल खुद contractor को भी लाने होते हैं, जैसे कि उनके इक्विपमेंट, जैसे कि फावड़ा हुआ, टकारी हुआ, प्लास्टर के लिए जो स्कैफोल्डिंग का मटेरियल लगता है वो लाना हुआ, सेंटरिंग की प्लेट हुई, ऐसी चीजें contractor प्रोवाइड करता है। उसके बाद जब भी आपको contractor को फाइनल करना है या फिर लेबर को फाइनल करना है तो उससे पहले उसका काम एक बार जरूर देख लीजिए। सिर्फ और सिर्फ पैसे कम ले रहा है उस हिसाब से अगर आप काम देंगे और ऐसा व्यक्ति अगर काम खराब करता है तो उसका कोई भी फायदा नहीं होगा। और आपके लेबर contractor का कितना बिल बनेगा इसका अप्रोक्सीमेट एक अंदाज आपको आपके सिविल इंजीनियर से जरूर लेना चाहिए और उस हिसाब से पेमेंट के स्टेप करने के बाद ही आपको उस contractor का पेमेंट करना है। याद रखिए, जितना काम होगा उसी हिसाब से पेमेंट होना चाहिए। अगर काम कम हुआ है और ज्यादा पेमेंट हुआ है, ऐसे वक्त में आपको आगे चल के दिक्कत हो सकती है। अब सबसे पहले हम ये जानते हैं कि जो आपके ब्रिक वर्क, प्लास्टर और सेंटरिंग वाले contractor होते हैं वो आपसे कितना चार्ज लेते हैं। तो यहाँ पर आजकल रेट चल रहा है दो सौ तीस रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। फॉर एग्जाम्पल के लिए ये जो स्क्वायर फीट मेथड होता है इसमें आपका स्लैब का एरिया जो है उसे काउंट किया जाता है और उसे इस रेट से मल्टीप्लाई किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान के चलेंगे अगर आपका घर एक हजार स्क्वायर फीट है तो दो सौ तीस रुपए स्क्वायर फीट का अगर contractor का रेट है तो दो सौ तीस का हमारा रेट और हजार स्क्वायर फीट हमारा एरिया, इसे अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो दो लाख तीस हजार रुपए तक आपको खर्च आ सकता है। अब आरसीसी वर्क, ब्रिक वर्क और प्लास्टर वर्क खत्म होने के बाद बारी आती है आपके टाइलिंग वर्क की। तो अगर आप टाइलिंग का जो लेबर वर्क है उसे स्क्वायर फीट के हिसाब से देने वाले हैं तो आपको पचास से लेकर साठ रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से चार्ज आ सकता है। यानी कि एक हजार स्क्वायर फीट के लिए आपको पचास से लेकर साठ हजार रुपए तक टाइलिंग वर्क के लिए आपको खर्च आ सकता है। अब टाइलिंग वर्क को डिटेल में कितना खर्च आने वाला है इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, उसके ऊपर हम वीडियो बनाने की जरूर कोशिश करेंगे। और इस वीडियो में हम ये जो labour rate देख रहे हैं इससे आपको एक टेंटेटिव आइडिया आने में जरूर मदद मिलेगी। मेनली ये जो रेट होते हैं ये दो फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करते हैं। पहली चीज आपका लोकेशन और दूसरी चीज आपका जो लेबर होता है उसका डेली वेजेस कितना है उसके ऊपर भी ये स्क्वायर फीट का रेट जो है वो डिपेंड करता है। जहां पर लेबर का रेट कम होता है वहां पर स्क्वायर फीट का चार्ज जो है वो कम हो सकता है और जहां पर लेबर का रेट ज्यादा होता है वहां पर स्क्वायर फीट का रेट भी बढ़ जाता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट आइटम की जो कि है प्लम्बिंग। तो प्लम्बर आपसे जो लेबर चार्ज लेते हैं एक हजार स्क्वायर फीट घर के लिए वो अप्रोक्सीमेटली पंद्रह हजार से लेके पच्चीस हजार रुपए तक चार्ज ले सकते हैं, जिसमें कि वो आपके घर का पूरा प्लम्बिंग वर्क जो है उसे कंप्लीट करके देंगे। उसके बाद अगर हम बात करें इलेक्ट्रिकल वर्क की तो इलेक्ट्रिशियन आपसे लेबर चार्ज पंद्रह हजार से लेके बीस हजार रुपए तक एक हजार स्क्वायर फीट के लिए ले सकते हैं। अब ये जो खर्च हम देख रहे हैं ये लमसम अमाउंट में बताया जा रहा है।
दूसरी मेथड होती है जिसमें कि आपका इलेक्ट्रिकल वर्क हो या फिर प्लम्बिंग वर्क हो, उसे एटम रेट के हिसाब से दिया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि वाटर प्रूफिंग का लेबर चार्ज कितना होता है। तो 20 से लेकर 25 रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको वाटर प्रूफिंग का लेबर चार्ज लग जाता है, यानी कि 1000 स्क्वायर फीट के लिए आपको 20 से लेकर पच्चीस हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। और सबसे आखिर में आ जाता है painting वर्क। तो painting वर्क का लेबर चार्ज होता है 1000 स्क्वायर फीट के लिए चालीस हजार से लेकर पचास हजार रुपए तक। अब ये जो painting का चार्ज होता है ये मेनली डिपेंड करता है कि आप कौन से टाइप का पेंट इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये जो रेट हमने देखे हैं ये लमसम या फिर स्क्वायर फीट के हिसाब से है। अब अगर आप डेली लेबर लगवा के अपने घर का काम करवाना चाहते हैं तो एक दिन की लेबर की मजदूरी कितनी होती है इसके बारे में हम जानते हैं। एक मेसन का डेली चार्ज होता है आठ सौ रुपए, यानी कि कुशल कारागिर है तो उसको आप आठ सौ से लेकर हजार रुपए तक रोज दे सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें लेबर की, तो लेबर का एक दिन का चार्ज होता है चार सौ रुपए से लेकर पांच सौ रुपए तक। प्लम्बर का एक दिन का रोज होता है आठ सौ रुपए, और वहीं पर अगर हम पेंटर की बात करें तो पेंटर का एक दिन की मजदूरी होती है सात सौ रुपए तक। उसी तरह से कारपेंटर की भी एक दिन की मजदूरी होती है सात सौ रुपए। और जहां तक बात आती है इलेक्ट्रिशियन की, तो इलेक्ट्रिशियन की एक दिन की मजदूरी सात सौ रुपए से लेकर आठ सौ रुपए तक हो सकती है। अब दोस्तों ये तो हो गई labour रेट, पर जहां तक बात आती है आपके पूरे एक हजार स्क्वायर फीट घर के लिए कितना labour cost चला जाता है, तो वो होता है आपके टोटल construction cost का तीस परसेंट, यानी कि आपको एक हजार स्क्वायर फीट घर बनवाने के लिए आज साढ़े चार लाख रुपए से लेके साढ़े पांच लाख रुपए तक labour cost लग सकता है। और पूरा घर बनवाने के लिए आपको कितना खर्च आ सकता है, इस वीडियो की लिंक मैंने आई बटन में दी है, आप उस वीडियो को भी जाकर देख सकते हो। अब इस वीडियो में हमने सिर्फ labour रेट कितना लगता है आपको इसके बारे में देखा है। अगर आप जानना चाहते हो कि आपका पूरा घर बनवाने के लिए आपको कितना खर्च आएगा 2023 में, तो उस वीडियो की लिंक मैंने आई बटन में दी है, आप उस वीडियो को भी जाकर देख सकते हो। तो आपके इलाके में लेबर के क्या रेट चल रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, जिससे कि औरों को भी फायदा हो सके। वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो बहुत ज्यादा ही अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकती है।